कक्षा 11 की गणित का अध्याय नंबर 9 अनुक्रम व श्रेणी। बच्चों जस्ट पिछले वीडियो में मैंने तुम्हें गुणोत्तर श्रेणी के बारे में डिटेल से पूरा कॉन्सेप्ट समझा दिया। अब उसी की प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि बच्चों बिना प्रैक्टिस के थ्योरी मैथमेटिक्स की कोई भी कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में ज़्यादा दिनों तक नहीं रह सकता। तो इसी मुहिम को आगे बढ़ाते हैं। आपकी पाठ्य पुस्तक के उदाहरण नंबर 9 से 13 हम करेंगे बच्चों इस वीडियो में। उदाहरण नंबर 9 क्या कह रहा है बच्चों, पाठ्य पुस्तक तुम्हारे सामने रहनी चाहिए ना। गुणोत्तर श्रेणी 5 25 125 और पेन कॉपी तो बोलने की आवश्यकता है ही नहीं। का दसवां पद बच्चों एक श्रेणी में दे दी 5 25 125, ठीक है, 5 25 125। बच्चों इसका दसवां पद हमें निकालना है, सबसे पहला काम इसने बोला हमारे को, और फिर एनवा पद भी हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन दसवां पद इसका निकाल लेते हैं। गुणोत्तर श्रेणी चेक करने की आवश्यकता नहीं है, पहले इसने बोल दिया, फिर भी आपका मन कर रहा है तो आप देखो आराम से यहाँ पे बच्चों पाँच को पच्चीस, पाँच को पाँच से गुणा करो पच्चीस, अगेन पच्चीस को पाँच से गुणा करो एक सौ पच्चीस। तो बच्चों यहाँ पर ए का मान कितना आ गया पाँच, आर का मान भी कितना आ गया पाँच, एन का मान कितना है दस। एनवा पद ज्ञात करने का सूत्र मैंने तुम्हें बताया था बच्चों, ए गुणा आर की पावर एन माइनस एक, बोलो हाँ या ना। अब देखो बालकों यहाँ पे टी टेन यानी कि दसवां पद हमें निकालना है, ए का मान पांच, आर का मान भी पांच, ये दस माइनस एक, इसको सॉल्व करते हैं तो बच्चों टी टेन आ गया हमारे पास पांच की पावर एक गुणा पांच की पावर नौ, बोलो हाँ या ना। आधार समान हो तो गुणनफल में घातों को जोड़ देते हैं, तो बच्चों आंसर आ गया पांच की पावर दस। इसको आगे तुम्हें सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं, यहाँ तक भी तुम करके छोड़ दोगे तो नंबर मिल जाएंगे तुम्हें, क्योंकि डेटा बहुत बड़ा है बच्चों। यहाँ पे दो की पावर दस होती तो फिर भी हम सॉल्व कर देते हैं ना। तो पहला आंसर हमने निकाल लिया, दसवां पद बच्चों कौन होगा, पांच की पावर दस। अब एनवे पद की याद कर रहा है, एनवा पद ज्ञात करवाना चाह रहा है तो इसमें तो कोई बहुत बड़ी बात है ही नहीं बच्चों। एनवे पद का फॉर्मूला होता है ए गुणा आर की पावर एन माइनस एक, टी एन हमें निकालना है, ए का मान पांच है, आर का मान पांच है, एन माइनस एक, घातों को जोड़ दो बच्चों तो एक से एक कैंसिल हो जाएगा, तो एनवा पद हमारे पास पांच की पावर एन आ गया, ठीक है। यानी कि देखो दसवां पद पूछे तो पांच की पावर दस, ग्यारहवां पद पूछे तो पांच की पावर ग्यारह, नौवां पद पूछे तो पांच की पावर नौ। इस तरह से अपन करेंगे। लैंग्वेज आपको इस तरह से लिख लेनी है, अगर आप चाहते हो तो लिखना है ना। इसमें कोई एरर हो तो इसको इग्नोर मारना बच्चों, जैसे जैसे देखो यहाँ पे बराबर का साइन नहीं है। ये टाइप्ड सॉल्यूशन केवल आपको जो लैंग्वेज लिखनी होती है ना उसके भावनाएं समझने के लिए है, किस तरह से लिखनी है, एज it is copy नहीं करनी। तुम्हें एक बात दिमाग में फिट है बच्चों, बार बार समझाने की आवश्यकता नहीं है कि यहाँ पर कोई भी न्यूमेरिकल स्टेप करने से पहले मैं कुछ बातें बोलता हूँ जिससे तुम्हें समझ में आता है। तुम भी कुछ लिखते हो तो पहले मन में कुछ समझ में आता है ना तुम्हारे अंदर कि हाँ ये इस कारण ऐसा हो रहा है, वो कारण आपको एग्जामिनर को लिखकर समझाना है, क्योंकि मैं तो तुम्हें बोल के समझा दूंगा, तुम तो मुझे देख भी पा रहे हो, सुन भी पा रहे हो, बोर्ड पे लिखा हुआ भी देख पा रहे हो, एग्जामिनर केवल आपका लिखा हुआ देख पाएगा, ठीक है। अगला उदाहरण, उदाहरण नंबर दस, गुणोत्तर श्रेणी दो आठ बत्तीस। पहले चेक कर लेते हैं गुणोत्तर श्रेणी है भी नहीं है, है भी या नहीं है। आठ में दो का भाग दो बच्चों चार बार, बत्तीस में आठ का भाग दो चार बार है सर। ए का मान दो, आर का मान चार। अब यहाँ पे देखो आर का मान मैंने डायरेक्ट लिख दिया, तुम्हें पूरा माहौल बना के लिखना है। आठ बटा दो बराबर बत्तीस बटा आठ यानी कि बराबर चार, है ना। कौन सा पद, माना कि एनवा पद one three one zero seven two है, यानी एन का मान पूछ रहा है, एनवा पद हमें दे दिया उसने। बच्चों फॉर्मूला सभी को आता है तुम्हारे को, क्या होता है, ए गुणा आर की पावर एन माइनस एक, ठीक है। तो बस नॉर्मल कैलकुलेशन तुम्हें करनी है, आ जाओ मेरे साथ साथ। टी एन का मान कितना है, one three one zero seven two, यही है ना, एक लाख इकतीस हजार बहत्तर। ए का मान बच्चों कितना है, दो, आर का मान चार, एन का मान पता नहीं, ये लीजिए। तो सबसे पहले इसको दो से डिवाइड करो, सारी कहानी उसके बाद स्टार्ट होगी। इसको बच्चों दो से डिवाइड करते हैं तो चार की पावर एन माइनस वन है ना, चार की पावर एन माइनस वन बच्चों हमारे पास कितना आता है, दो से डिवाइड करने पे दो छिंग बारह, एक दो पंजे दस, ठीक है। वापस बच्चों कितना आ जाएगा, दो पंजे दस, दो तिया छः, दो छिंग बारह, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस, चार की पावर एन माइनस वन हमारे पास आ गया बच्चों ये, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे देखो, क्या पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस चार की पावर होती है? मल्टीप्लाई करके चेक करना पड़ेगा, और कोई तरीका हमारे पास नहीं है। तो बच्चों ध्यान से देखो, चार गुणा चार बच्चों कितना होता है, सोलह, ठीक है। चार गुणा चार गुणा चार, सोलह चौक कर लोगे आराम से, चौसठ। चार गुणा चार गुणा चार गुणा चार, इसको वापस चार से गुणा कर दो बच्चों, कितना आ गया, चार चौक सोलह, एक, चार छक्का चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ छप्पन। मल्टीप्लाई करते जाओ बच्चों फटाफट फटाफट, है ना, ध्यान से देखो। अब वापस हम इसको चार से गुणा करें, दो सौ छप्पन को, दो सौ छप्पन को चार से गुणा करने पर चार छक्का चौबीस, दो चार पंजे बीस और दो बाईस, दो चार दूनी आठ और दो दस, एक हजार चौबीस। ये आ गया बच्चों हमारे पास चार की पावर पांच, चार की पावर पांच। अब बच्चों वापिस एक हजार चौबीस को चार से गुणा करो, चार चौक सोलह, एक चार दूनी आठ एक नौ जीरो, चार हजार छियानवे। बच्चों ये कितना आ गया हमारे पास, चार की पावर छह। ध्यान से देखते चलो बच्चों, चार हजार छियानवे को फोर जीरो नाइन सिक्स को वापस चार से मल्टीप्लाई करो, चार की पावर सात आ जाएगा, चार छक्का चौबीस, दो नौ चौक छत्तीस और दो अड़तीस, ऐसे की ऐसे, चार चौक सोलह, सोलह हजार तीन सौ चौरासी आ गया, चार की पावर सात। बच्चों सोलह हजार तीन सौ चौरासी को वापस चार से गुणा करो, चार चौक सोलह, एक, चार अंटे बत्तीस और एक तैंतीस, तीन, चार तीन बारह और तीन पंद्रह, एक, चार छक्का चौबीस और एक पच्चीस, दो, चार और दो छः, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस हमने प्राप्त कर लिया चार की पावर आठ। बच्चों ऐसे एग्जाम में कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, इसलिए मैंने तुम्हें पूरी कैलकुलेशन करके दिखाया, वरना मैं तो डायरेक्ट भी लिख सकता था साइड में कैलकुलेट करके पहले से, समझ गए भावनाओं को। तुम्हें एग्जाम में इस तरह से कैलकुलेशन करनी है, बिल्कुल मैं उसी तरह से सॉल्यूशन कर रहा हूँ जिस तरह से एग्जाम में बच्चे को अटेम्प्ट करना होगा। चार की पावर आठ बच्चों बेस सेम है, तो एन माइनस वन बराबर आठ और एन का मान नौ, यानी कि हम साफ साफ शब्दों में बच्चों यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि दो आठ बत्तीस सीरीज का ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का गुणोत्तर श्रेणी का नौवां पद एक लाख इकतीस हजार बहत्तर होगा। क्लियर? आगे बढ़ो, ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। उदाहरण नंबर ग्यारह क्या कर रहा है, आ जाओ। गुणोत्तर श्रेणी में तीसरा पद है ना, तो तीसरे पद से मतलब है ए आर स्क्वायर बराबर चौबीस, मतलब उसकी भाषा को शाब्दिक रूप को मैंने गणितीय भाषा में कन्वर्ट कर दिया है ना। छठा पद ए आर की पावर फाइव, बच्चों तीसरे पद से मतलब ए आर स्क्वायर, छठे पद से मतलब ए आर की पावर फाइव, एक सौ बानवे। तो दसवां पद ज्ञात करो, ए आर की पावर नौ हमें ज्ञात करना है, ये लीजिए। तो लेट स्टार्ट, इन दोनों से ए और आर का मान निकाल लेते हैं, बहुत आसान है। आओ कैसे निकालें, एक काम करो बच्चों, समीकरण एक को एक से भाग दो समीकरण दो में। अब ये समीकरण वगैरह तुम लिखते रहना तुम्हारे हिसाब से ना, लैंग्वेज में मैंने बोल के तुम्हें बता दिया। बच्चों डिवाइड करोगे तो देखो आर की पावर फाइव में आर स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो पावर लेस होती है, घटती है, आर की पावर तीन, ए से ए कैंसिल हो जाएगा। बच्चों एक सौ बानवे और चौबीस, एक सौ बानवे में चौबीस का तुम भाग देते हो ना, तो ध्यान से देखो एक बार इसको काट ले अपन दो से, है ना, तो 192 डिवाइड बाई 24, चार से काटे क्या, देखो ध्यान से, आ, चार चौक सोलह, तीन चार अंटा बत्तीस, चार छक्का चौबीस, ठीक है। अब इसको काटो बच्चों तुम, छः अंटा अड़तालीस, खत्म, छः सत्तर बयालीस, छः अंटा अड़तालीस, है ना, तो आठ बार गया। तो आर का मान बच्चों कितना आ गया हमारे पास, दो। अब आर का मान दो आते ही ए का मान आ जाएगा, आर का मान दो यहाँ पे रखो तो दो का स्क्वायर, ठीक है, बराबर चौबीस। तो बच्चों ए का मान आ गया छः, ए का मान छः, आर का मान दो, बस ये दोनों तो हमें चाहिए थे बच्चों, रख दो यहाँ पे, आ जाओ। ए का मान तो बच्चों कितना प्राप्त हुआ छः, आर का मान हमें प्राप्त हो गया बच्चों कितना दो, दो की पावर नौ, खत्म। कैलकुलेशन तुम कर देना आराम से, दो की पावर नौ बच्चों होता है पाँच सौ बारह। कैलकुलेशन इतनी बड़ी नहीं है इसलिए आपको वहाँ पे करना ही करना पड़ेगा। चलो मैं कर ही देता हूँ। देखो दो चार आठ सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस दो सौ छप्पन पाँच सौ बारह। बच्चों पाँच सौ बारह को छः से गुणा करो, ठीक है, छः दूनी बारह, एक छः और एक सात, छः पंजे तीस, तीन हजार बहत्तर हमारा आंसर प्राप्त होता है दसवां पद। आइए बच्चों कर लेना इस तरह से तुम्हारा। यहाँ पे देखो क्या कर रहा है, छः दो की पावर नौ। बच्चों यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक तुम्हें मिल सकती है, बस यहाँ से तुम्हें फील लेना है कि हाँ लैंग्वेज हमें किस तरह से रिप्रेजेंट करनी है, क्योंकि यहाँ पर मैंने कोई लैंग्वेज नहीं लिखी बच्चों, केवल बोली है, है ना। और जब मैं बोल रहा हूँ तो वो भी सॉल्यूशन है प्रॉपर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी लिख के तुम्हें और मिल रही है, थोड़ा आइडिया तुम्हें मिल जाएगा।
उदाहरण नंबर बारह बच्चों क्या कह रहा है, गुणोत्तर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी एक, दो बटा तीन, चार बटा नौ के प्रथम एन पदों का योगफल तथा प्रथम पांच पदों का योगफल ज्ञात करो। तो एक काम करते हैं हम, सबसे पहले एन पदों का योगफल ही निकाल लेते हैं, फिर पांच पदों के लिए एन की जगह पांच रख देंगे। सही बात है ना? आ जाओ बच्चों, एन पदों के योगफल के लिए हमें चाहिए पहले ए का मान एक, आर का मान निकाल लो भाई। दो बटा तीन को डिवाइड करो एक से तो दो बटा तीन ही प्राप्त होता है, तो आर का मान प्राप्त हो गया, ए का मान प्राप्त हो गया। ठीक है, हमें क्या निकालना है, एन पदों का योगफल। तो एन पदों का योगफल सबसे पहले देखो बच्चों, जो आर का मान है वो एक से बड़ा है छोटा है? सर ये तो छोटा है एक से, तो एक से छोटा है तो फॉर्मूला कौन सा लगा दोगे, ध्यान से देखो, एस एन क्या होता है बच्चों, ए वन माइनस आर की power N one minus R. बोलो हाँ है ना, ये था ना फॉर्मूला, रखो ए का मान एक, वन माइनस आर का मान बच्चों कितना है, दो बटा तीन की घात एन बटा वन माइनस दो बटा, इसको थोड़ा और सिस्टमेटिक कर लेते हैं कैलकुलेशन करके। देखो इधर आओ, वन से तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं। अच्छा यहाँ पे देखो बच्चों, आ, ये तीन माइनस दो बटा तीन तो एक बटा तीन बचा है ना, ये एक बटा तीन ऊपर ले जाऊं क्या, तो तीन, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास क्या बच रहा है बच्चों, वन माइनस दो बटा तीन की पावर एन, ये हमारा आंसर आ गया बच्चों। तुम्हें और अगर इसको सिंप्लीफाइड करना है तो देखो इसका एलसीएम लो, तीन की पावर एन आएगा, फिर मल्टीप्लाई कर दो, जितना तुम्हारा मन करे उतना तुम आराम से कर लो, है ना। ये एन पदों तक का योगफल हमने निकाल लिया। अब इसमें अपन क्या करेंगे बच्चों, थोड़ी सी कलाकारी। सर इसने पांच पदों का योगफल भी पूछा, तो बस एस एन ही आ गया, तो एस फाइव, एस फाइव की जगह बच्चों क्या करेंगे, एन की जगह पांच रख दो तुम, तो तीन एक माइनस दो बटा तीन की पावर पाँच। कैलकुलेशन कर लेना, तुम्हारा आंसर आ गया। कैलकुलेशन तो मैं क्या क्या ही करूंगा बच्चों, तरीका तुम्हें समझा सकता हूँ ना, तुम्हारी बुक में सब कुछ कैलकुलेटेड है। देखो यही आया, ये बच्चों दो की पावर पाँच, नीचे तीन की पावर पाँच, कैलकुलेशन करना तुम्हारा आंसर आ जाएगा। ये डन है क्या बात, कोई समस्या वाली बात नहीं है। आओ तो फिर गुणोत्तर श्रेणी तीन, तीन बटा दो, तीन बटा चार, तो किससे गुणा कर रहे हैं, एक बटा दो से, है ना। तो यहाँ पे बच्चों अपन लिखते हैं एक की वैल्यू आ गई तीन, आर का मान आ गया एक बटा दो। कितने पद आवश्यक हैं ताकि योगफल, यानी कि योगफल हमें दे दिया बच्चों। तो सीधा सीधा मैं तुम्हें तरीका बता देता हूं बच्चों, है ना, क्योंकि सॉल्यूशन तुम्हारी पाठ्यपुस्तक में ही, कोई चिंता वाली बात ही नहीं है। एस एन है ना, पहले आर का मान एक बटा दो है तो फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे, वन माइनस आर. तो एस एन बराबर ए वन माइनस आर की power N one minus R. तो ध्यान से देखना बच्चों, एस एन दे दिया हमारे को थ्री जीरो सिक्स नाइन बटा पाँच सौ बारह, ठीक है। इधर आओ, ए का मान हमारे पास है तीन और प्यारे बाल को आर का मान है एक बटा दो, ठीक है। नीचे भी एक माइनस एक बटा दो तो एक बटा दो ही बचेगा।
ऊपर छः आ जाएगा। इसको पावर्स में ब्रेक करके कैलकुलेशन करना, एन का मान तुम निकाल लोगे आराम से। आ जाओ मैं यहीं पे बताता हूँ सॉल्यूशन। यही हो रहा है बच्चों यहाँ पे, है ना। देखो एक में से एक बटा दो गया तो एक बटा दो बचा, तीन दूनी छः, छः ऊपर आ गया। ठीक है बच्चों, इसके बाद तुम कैलकुलेशन कर ही लोगे आराम से। देखो इधर आओ बच्चों, वो छः को इधर नीचे ले गया ना, यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, अपने आप सही कर लेना। 512 को छः से गुणा करोगे तो तीन हज़ार बहत्तर प्राप्त हो जाएगा। वन को उधर ले जाओ, माइनस के साइन को भी उधर ले जाओ, एलसीएम लो तो तीन हज़ार बहत्तर में से तीन हज़ार उनहत्तर गया तो बच्चों ऊपर तीन बचेगा। अब जो तीन बच रहा है ना बच्चों, ध्यान से देखो, इसको वापस अपन काटते हैं तो देखो तीन एकम तीन, जीरो, तीन दूनी छः, तीन चौक बारह, एक हज़ार चौबीस। अब कंपेयर करते हो तो एक हज़ार चौबीस दो की पावर दस होती है बच्चों, है ना। तो हमारे पास एन का मान कितना प्राप्त हो गया, दस। केवल तरीका है, कैलकुलेशन तुम्हारे ऊपर डिपेंड करेगी, तरीके में कोई कमी नहीं है, जो मैंने पढ़ा है उससे बाहर कुछ भी नहीं है। अगले वीडियो में तुम्हारी प्रश्नमाला के प्रश्न हम करेंगे बच्चों। वो प्रश्न भी मैंने तुम्हें उदाहरण वाला वीडियो बताया और इससे पहले वाला वीडियो बताया ना, उन पर ही आधारित है, उसके अंदर अंदर ही तुम्हारा काम हो जाएगा बच्चों, बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। तो कृपया इन दोनों वीडियोस को दोबारा देखें, फिर आप प्रश्नमाला के प्रश्न ट्राई करें, फिर आपको अधिकार है अगला वीडियो देखने का। ठीक है बच्चों, मिलते हैं, धन्यवाद।